Hey guys, what's up? कैसे हो आप लोग? How are you? तो ओके, सो दिन में हम लोग अभी फिर से मिल रहे हैं। कैसे हो यार आप लोग? Is everything fine? सब कुछ ठीक है? आप लोग सब अच्छे हो, भले चंगे हो? प्लीज आप मुझे बताइए एक बार, क्या आप मुझे देख पा रहे हो? I think आप लोग मुझे देख पा रहे हो, सुन भी पा रहे हो I think. चलो चैट में कौन कौन है जरा देखें। तो आज हम electrochemistry में आगे बढ़ेंगे, faraday's law को कंप्लीट करेंगे और छोटे मोटे दो तीन टॉपिक और उनको भी खत्म करेंगे। चलिए फटाफट से शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले चैट में देखते हैं कौन कौन है। सनी कुमार, प्रिया वर्मा, अहाना, बिमल, परमीत, हर्ष, उसके बाद है Sneha, Priya, Ramdevi, Shri Kumar. Okay so okay, हमारे साथ में बच्चे बहुत सारे जुड़ चुके हैं। मनीष रंजन, और कौन है? ओके सो बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं। Thank you so much for coming. झकास, आरजू और तुम, क्या बात है। Bimal Kishore, thank you so much. चलिए तो अब हम लोग आगे चलते हैं electrochemistry में फैराडे लॉ को पढ़ते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस पर से सवाल आते हैं। इनफैक्ट मुझे ऐसा लगता है कि नीट के अंदर क्वेश्चन फैराडे लॉ से ज्यादा आने के चांसेस हैं। चलो फटाफट से शुरू करते हैं आज के सेशन को, electrochemistry में आगे बढ़ते हैं। Let's start the session. लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गलत बात है मेरे प्यारे बच्चों। So do subscribe the channel, that is the most important thing you have to do मेरे प्यारे बच्चों। तो सब्सक्राइब जरूर कर लो। ओके एक सेकंड रुको। ओके तो इसको सब्सक्राइब कर डाला तो लाइफ एकदम क्या है आपकी लाइफ एकदम बिंदास झकास है ना। सो देखें आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है कि नहीं कर लिया है। सब्सक्राइब कर लिया है चैनल को? चैनल को सब्सक्राइब करना पता है एंटायरली फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, और I think बहुत सारे बच्चों ने कर भी लिया है। तो मैं पेन यहाँ पर चला लेता हूँ। बहुत सारे बच्चे आ भी चुके हैं, तो thank you so much for coming. आज हम फेराडे लॉ करने वाले हैं। सो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज आप सब्सक्राइब जरूर कर लो, क्योंकि इसको सब्सक्राइब कर डाला तो हमारी फैमिली एकदम नंबर वन। और सबसे बड़ी खुशखबरी है आप लोग के लिए, एक बहुत बहुत बड़ी खुशखबरी, प्राइजेस प्रो सब्सक्रिप्शन के आधे हो गए हैं। जो बच्चे 2021 का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। गोल्डन अपॉर्चुनिटी, गोल्डन मतलब इससे बढ़िया अपॉर्चुनिटी आएगी नहीं। अगर आप लॉन्ग टर्म एक साल का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, मतलब इतनी बड़ी कि कोई उसका अंत ही नहीं है। तो लॉन्ग टर्म बैच जिसमें इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस होती हैं, लॉन्ग टर्म बैच है ये, test series, analysis, assignments, notes सब कुछ मिलेगा उसमें। और खुशखबरी क्या है जरा उसको चेक करो। और आप पता है Unlimited एक्सेस है, मतलब कोई भी टीचर का क्लास ज्वाइन कर सकते हो, एक साल के लिए सब्सक्रिप्शन है आपके पास।
अब खुशखबरी सुनाता हूं आपको जो आप सुन के हैरान रह जाओगे। तो अगर आप 2021 के लिए एक साल का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं ना, ट्वेल्थ क्लास में है, तो आप neet 2021 का बैच ज्वाइन करोगे। खुशखबरी सुनो, एक बहुत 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 बड़ी खुशखबरी आप लोग के लिए है, जहां पर आप लोग मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। अगर आप पूरे एक साल का, मतलब सारे प्राइजेस ही स्लैश हो चुके हैं, सारे प्राइजेस ही कम हो चुके हैं, मेरी बात को ध्यान से सुनिए। अगर आप बारह महीने बारह महीने का एक साथ सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो प्राइजेस आधे हो चुके हैं, बारह सौ पचास रुपए पर मंथ ही आपको पे करने पड़ेंगे। मेरी बात ध्यान से सुनना। Unlimited LIVE classes का प्राइस था एक्चुअली इकतीस हजार सात सौ निन्यानवे, लेकिन अगर आपको मैं एक कूपन कोड दूं जिससे आप ये काम कर सकते हो, वो है A A pro twenty one, A A pro twenty one ये कूपन कोड है जिसके थ्रू आपको सोलह हजार आठ सौ रुपए का डिस्काउंट एक साथ मिल जाएगा। जैसे ही आप ए ए प्रो ट्वेंटी वन लगाओगे, सोलह हजार आठ सौ रुपए का डिस्काउंट मिलके आपको ये कोर्स, अब जो पहले कल तक इकतीस हजार का था, आज ये चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का एक साल का कोर्स है, वन ईयर कोर्स है बच्चों। इससे कम में पूरे इंडिया में आपको कोई नहीं पढ़ा सकता। पूरे एक साल का कोर्स मात्र चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। इसमें आपको क्या करना है, आपको इस लिंक पे जाना है, वी डी एन टी, क्या था, V D N T dot I N slash Y T pro. मैं आपको जाके दिखाता हूं, जरा आप चेक करिएगा। और जो बच्चे अभी ज्वाइन कर रहे हैं बेटा कर लो, इससे बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपको कभी नहीं मिल सकती। तो देखो आपको इसके लिए क्या करना है, आपको गूगल पे जाना है। सबसे पहले गूगल मैया को खोलो, यहां पर लिखो V D N T dot I N slash Y T pro लिख दिया। अब देखो अभी लेक्चर हम लोग शुरू कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप लोग के लिए सुना देता हूं। जैसे ही आप ये जाओगे, ये प्रो सब्सक्रिप्शन में आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को एंटर करो, neet 2021 का बैच को ज्वाइन करने के लिए बोलो, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करो। गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करने के बाद जो एक साल का कोर्स है बच्चों, वो छब्बीस सौ पचास रुपए दिख रहा है, लेकिन वो ऐसा नहीं है। आपको ये कोर्स प्रोसीड टू पे में जब जाओगे आप, तो आप देखो प्रोसीड टू पे में जैसे आप जाओगे, आप यहां पर कूपन कोड अप्लाई कर देना। कौन सा, ये वाला, कौन सा वाला, मैंने आपको कौन सा वाला बताया था, जरा आप चेक करो। कूपन कोड है आपका ए ए प्रो ट्वेंटी वन, तो ये आपको अप्लाई करना है। लिखोगे A A P R O two one. ये देखो आप, आपको ये कोर्स जो अप्लाई करने के बाद आपको कितने मिल जाएगा, लुक एट इट. जो फीस सात हजार रुपए की थी वो मात्र तीन हजार तीन सौ एक रुपए की रह गई है। पूरे साल भर के कोर्स में तो आपको भयंकर डिस्काउंट है। ये अभी एक महीने का है, अगर आप पूरे साल भर का लोगे तो आपको चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। मतलब पूरे साल भर की चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में तैयारी आपको पूरे इंडिया में कोई नहीं करवा सकता। तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, बारह सौ पचास रुपए पर मंथ के हिसाब से ही आपको तैयारी हो रही है नीट की वेदांतु के ऑसम प्लेटफॉर्म पे। इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता।
आपको मैं कूपन कोड दे देता हूं जो नया जनरेट हुआ, आप लोग भूल मत जाइएगा, कूपन कोड नया है ए ए प्रो ट्वेंटी वन, याद रखिएगा ए ए प्रो ट्वेंटी वन। अपने छोटे भाई बहन अगर आप खुद ही हो तो अपनी मम्मी से आप गिफ्ट मांग सकते हो, इससे अच्छा गिफ्ट आपके लिए हो नहीं सकता। आज के सेशन की डिटेल सुबह बायो के सेशन, फिर उसके बाद फिजिक्स के सेशन, और अभी आप मेरे साथ केमिस्ट्री के सेशन देख रहे हो। चलिए टेलीग्राम के ग्रुप को ज्वाइन कर लेना अगर आप लोग नए हैं तो। मेरी रिक्वेस्ट है 2021 के बच्चों को कि आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो, vedantu neet ऑफिशियल है टेलीग्राम का ग्रुप है हमारा। अब हम आगे चलते हैं। देखो फेराडे का लॉ आज हमें खत्म करना है, ठीक है, लेकिन फेराडे के लॉ से पहले दो तीन छोटी छोटी चीजें आपको पढ़ाता हूं, जैसे कि रिलेशन क्या होता है गिब्स एनर्जी चेंज का और ईएमएफ ऑफ सेल के बीच में क्या रिलेशन होता है। तो पहले तो आप मेरी बात ध्यान से सुनना। आप अगर पूरे सेल को देखोगे, कोई भी गैल्वेनिक सेल है या फिर इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है, वो एक्चुअली वो सेल अगर काम कर रहा है तो उस सेल का काम का मतलब क्या है, जरा आप ध्यान से सुनना। कोई भी सेल अगर काम करता है तो सेल के वर्क का मतलब क्या है? सेल के वर्क का मतलब है कि वो इलेक्ट्रॉन को फ्लो करवाता है, यही तो सेल के सेल का मतलब है। इलेक्ट्रॉन्स को वो फ्लो करवाता है, यही उसका काम है, यही वर्क डन है उसका। तो जरा समझो मेरी बात को ध्यान से सुनना सुनना। इलेक्ट्रिकल वर्क एक्चुअली अगर कोई भी सेल करेगा, अगर कोई भी सेल इलेक्ट्रिकल वर्क करेगा तो उसकी फ्री एनर्जी में कमी आएगी। भाई कोई काम करेगा तो एनर्जी में कमी नहीं आएगी क्या? आप लोग मुझे बताओ, अगर आप लोग घर पे मम्मी ने परांठे खिलाए आपको, मम्मी ने परांठे खिलाए आलू के, ठीक है, तो आप जब काम करोगे तो आलू के परांठे की जो एनर्जी है वो डिक्रीज होने लगेगी। इसका मतलब सेल का जो वर्क डन होता है ना वो माइनस डेल्टा जी के बराबर होता है। माइनस क्यों लगाया? क्योंकि डिक्रीमेंट आ रहा है गिब्स फ्री एनर्जी में। तो जब आप काम करोगे तो आपकी गिब्स एनर्जी में कमी आने लगेगी, डेल्टा जी में माइनस में चेंज आएगा, कमी आने लगेगी। अब वर्क डन को कैलकुलेट कैसे करते हैं, मेरी बात को ध्यान से सुनना। Now will do how to calculate the work done. Work done को कैलकुलेट कैसे किया जाता है, उससे पहले आप ये बात समझो कि भैया एक फैरेड क्या होता है। मेरी बात ध्यान से सुनना। वन फैरेड का मतलब होता है charge on one mole of electron. One farad का क्या मतलब होता है? Charge on one mole of electron. मेरी बात ध्यान से सुनना, एक मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज को एक फैरेड कहते हैं। समझ में आ गया? मेरी बात ध्यान से सुनना। अब आप मुझे एक बात बताओ, सब लोग बताओ, एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, कौन बताएगा? चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन कितना होता है? एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, कौन बताएगा? एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कौन बताएगा? चैट सेक्शन में लिख के बताओ किस किस को आता है। एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज लिख के बताओ जल्दी सी। एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? कोई बोल ही नहीं रहा आज। 1.6 point six into ten raise to power minus nineteen, भूल गए हो? एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? 1.6 point six into ten raise to power minus का 19।
1.6 point six into ten raise to power minus nineteen. ये देखो विनीता ने सही आंसर दिया है। अगर एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज इतना होता है तो मुझे बताओ कि एक मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होगा। एक मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज, एक ध्यान से सुनना, एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है 1.6 point six into ten raise to power minus nineteen. तो आप लोग बताओ कि एक मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होगा? इतना कूलम होता है ना, तो एक मोल इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होगा? इसका एवोगैड्रो से मल्टीप्लाई कर दूं, Avogadro into 1.6 point six into ten raise to power minus nineteen. आप लोग बताओ एवोगैड्रो नंबर क्या होता है? That is six point zero two two into ten raise to power minus twenty, sorry ten raise to power plus twenty three. Multiply करोगे तो कितना आएगा? तो एक मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज एवोगैड्रो नंबर होता है six point zero zero two two into ten raise to power twenty three into आप क्या करोगे one point six into ten raise to power minus nineteen. जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो एक मोल के ऊपर इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज आप खुद मल्टीप्लाई करके देख लो, ये अप्रोक्सीमेटली आएगा नाइन सिक्स फाइव डबल जीरो। ये फोर फोर एट आता है, अपन फाइव डबल जीरो लेके चलते हैं। तो ये किसके बराबर होता है? वन फेरेड के। तो पहली चीज तो आपको क्या याद करनी है कि भैया एक फेरेड में कूलम कितने होते हैं, एक फेरेड में चार्ज कितना होता है, आप लोग नोट डाउन कर लो भैया। एक फेरेड में चार्ज होता है nine six five double zero coulomb. सबको याद हो गया? एक फेरेड का मतलब क्या होता है? एक फेरेड का मतलब होता है charge on one mole of electron. एक फेरेड में टोटल चार्ज कितना होता है? एक मोल इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर, जो कि कितना आता है nine six five double zero coulomb. पहली चीज तो ये याद कर लो, सबको याद हो गई। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, हमें वर्क डन निकालना था। अब आप मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर मान लो कि मैं यहां पर Na plus का इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलिसिस कराता हूं, तो Na plus क्या करेगा? एक इलेक्ट्रॉन लेके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? यस, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? Na में। अगर मैं बात करूं Fe plus two की, तो Fe plus two दो इलेक्ट्रॉन लेके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? Fe में। तो यहां पर क्या हो रहा है बेसिकली, अगर मैं मान लेता हूं कि हमारे पास कोई एक आयन है A plus N, तो वो N electron लेके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? A में। आ रहा है समझ में? ये N electron उसने यूज किए, सबको समझ में आ गया। तो टोटल चार्ज यहां पर कितना हो गया बताओ? एक मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? एक मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है एक फेरेड के बराबर, जिसकी वैल्यू होती है nine six five double zero coulomb. ये भी अब पढ़ के आए हो आप। एक मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है एक फेरेड और उसकी वैल्यू होती है nine six five double zero coulomb. तो आप लोग मुझे बताइए कि एन मोल इलेक्ट्रॉन जब हो तो, तो उस पे चार्ज कितना होगा? एन इंटू एफ नहीं होगा? एक मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है एक फेरेड, तो एन मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होगा? What do you mean by that? ये स्टोइकियोमेट्री तो है, इसका मतलब क्या होता है? एन मोल इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यहां पर क्या मतलब है इसका? ये एक मोल इलेक्ट्रॉन है, यहां पर कितने हैं? दो मोल इलेक्ट्रॉन। बोलूं एन मोल इलेक्ट्रॉन है तो उस पे चार्ज कितना होगा? Total charge N into F.
यही चार्ज होगा। अब आप वर्क डन कैसे निकालते हो? इलेक्ट्रिकल वर्क डन निकाला जाता है कि भैया चार्ज इंटू पोटेंशियल, ये फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा। इलेक्ट्रिकल वर्क डन कैसे निकाला जाता है? Charge into potential. तो आप लोग मुझे बताइए चार्ज कितना है, that is N F. Potential कितना है, जितना सेल का है ई सेल, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। और हमें यह भी पता है कि W किसके बराबर होता है, माइनस डेल्टा जी के। तो अगर मैं सारी चीजें रख दूं तो W की वैल्यू होती है माइनस डेल्टा जी, Q की वैल्यू है N into F, E cell की वैल्यू है ई सेल। तो ये रिलेशन आ गया। क्या आप किसके लिए आपको लाल चड्डी पहननी पड़ेगी इस रिलेशन के लिए, that delta G और ई में ये रिलेशन होता है। किस किस को याद हो गया? मैंने W की वैल्यू रख दी, W की वैल्यू होती है माइनस डेल्टा जी, रख दी। अब आप Q की वैल्यू रख दो, Q की वैल्यू कितनी निकाल के लाए हो, N into F. E cell की वैल्यू ई सेल की जैसी रख दी, तो ये वर्क डन है। सबको समझ में आ गया? That's very easy, ये बहुत आसान है। किस किस को समझ में आ गया? चैट सेक्शन में लिखो कि हाँ सर मुझे समझ में आ गया, इसके लिए मुझे कोई लाल चड्डी पहनने की जरूरत नहीं है सर, मैं खुद ही शक्तिमान हूं, मैं स्वाभिमान हूं, शक्तिमान हूं, स्पाइडरमैन हूं, ब्लैक मैन हूं, ब्लैक विडो हूं, सब कुछ हूं मैं। तो डेल्टा एनजी किसके बराबर होता है? माइनस ऑफ एनएफई के बराबर होता है। बस आपको ये याद रखना है। So delta NG is equals to minus of N F, sorry delta NG equals to minus of N F E. ये है फॉर्मूला जो आपको याद करने लायक है, बस आप ये याद रख लेना। Now this is very easy, now that's very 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 easy. तो डेल्टा जी किसके बराबर होता है? डेल्टा जी की वैल्यू होती है minus of N into F into E cell. मेरी बात को ध्यान से सुनना बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरी बात को ध्यान से एक और सुनो। अब मान लो कि डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव है, मेरी बात ध्यान से सुनना। जब डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव होती है, आपको खुद को पता है कि सिस्टम स्पॉन्टेनियस होता है, बहुत बार पढ़े हो। जब डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव होती है तो सिस्टम क्या होता है? स्पॉन्टेनियस, यस और नो? तो इन that case ई की वैल्यू क्या होगी? पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि delta G is equals to minus of N F E cell. अगर मैं कहूं कि डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव है, ठीक है, तो इसके नेगेटिव से इसका नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, तो ई की वैल्यू क्या आएगी? पॉजिटिव। जब डेल्टा जी का वैल्यू नेगेटिव होगा तो सेल का वैल्यू पॉजिटिव होगा और रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी। सबको समझ में आ गया? बट जब डेल्टा जी का वैल्यू पॉजिटिव होगा तो सेल का वैल्यू नेगेटिव होगा और रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। जब सेल की वैल्यू नेगेटिव में होगी तो सेल काम ही नहीं करेगा। और इक्विलिब्रियम की कंडीशन में डेल्टा जी की वैल्यू और सेल की वैल्यू जीरो होती है। इक्विलिब्रियम की कंडीशन में डेल्टा जी की वैल्यू और सेल की वैल्यू क्या होती है? जीरो होती है। प्लीज आप इसको नोट डाउन कर लो, काम आएगा। चलिए, तो ये एक रिलेशन हो गया जो सबको याद हो गया। अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक सेल की। बहुत इंपॉर्टेंट है भैया इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है ना, आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो और इसी में हम लोगों को फैराडे लॉ पढ़ना है। मेरी बात को ध्यान से सुनना, बचपन से, आपके बचपन से इलेक्ट्रोलाइटिक सेल पढ़ते आ रहे हो, आपको भी पता है कि इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में क्या होता है। एक ही कंटेनर लेना होता है, ले लिया, उसमें आपको दो इलेक्ट्रोड डालने होते हैं, एक का नाम होता है एनोड, दूसरे का नाम होता है कैथोड। एनोड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा जाता है, कैथोड को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा जाता है। अब एनायन कहां भागते हैं? एनोड की तरफ। कैटायन कहां भागते हैं? कैथोड की तरफ।
एनायन पे कैसी रिएक्शन होती है, ये देखो, एनायन एनोड पे कैसी रिएक्शन होती है कि एनायन जाएगा और बेसिकली वहां क्या करेगा, ए में कन्वर्ट होगा और एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देगा। आया समझ में? ये आपकी रिएक्शन है एनोड की। सबको समझ में आया? तो कैथोड की रिएक्शन क्या है? कैथोड पे इलेक्ट्रॉन बेसिकली कैथोड पे होता है। आप लोग एक बात याद रखो कि एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन, हमेशा ये चीज ट्रू है, और कैथोड पे क्या होता है, रिडक्शन। तो अब यही इलेक्ट्रॉन यहां से बहता हुआ जाएगा कैथोड की तरफ। अब ये कैथोड की तरफ जाएगा तो यहां पर क्या होगा, कैथोड की तरफ, कैथोड की तरफ क्या होगा कि कोई भी अदर दूसरा वाला मेटल जो है उसी इलेक्ट्रॉन को यूज करते हुए किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एम में। इलेक्ट्रोलिसिस इसी को बोलते हैं। एनायन एनोड की तरफ जाके इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है और कैटायन कैथोड की तरफ जाके इलेक्ट्रॉन को रिसीव करता है। सिंपल सी बात है, दोबारा सुन लो, इसमें बड़ी सिंपल सी ट्रिक है, मैं जो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन बहुत सारे बच्चे ना डर जाते हैं, हमको बोलते हैं कि कोई सिंपल सी ट्रिक बताओ कि कैसे हम लोग याद करें इलेक्ट्रोलिसिस सेल में। तो don't worry, don't panic, don't panic, डरने की बात नहीं है। तो यहां पर जो शब्द दिया है ना पैनिक, यही शब्द आपके लिए रामबाण है। आप पैनिक की स्पेलिंग बताओ क्या लिखते हैं, P A N I C, इसी में जादू छिपा है। जरा देखो, पॉजिटिव कौन होता है, एनोड, नेगेटिव कौन होता है, कैथोड। खत्म हो गई कहानी। किस किस को याद हो गया, किस किस को ये बढ़िया ट्रिक समझ में आई? पैनिक स्पेलिंग याद कर लो, तुम्हें पैनिक होने की जरूरत नहीं है। जिस जिसको ये पसंद आया वो अभी चैट सेक्शन में लाइक जरूर करके जाना। पैनिक की स्पेलिंग सबको आती है। पॉजिटिव एनोड होता है, नेगेटिव कैथोड होता है, और यहां पर एनोड की तरफ एनायन जाता है, कैथोड की तरफ कैटायन जाता है। खत्म हो गई कहानी। Positive is anode and negative is cathode, this is panic. जिस जिसको याद हो गया वो अभी चैट सेक्शन में लाइक करो। Positive is anode, negative is cathode, panic, don't panic, काम हो गया आपका। सबको समझ में आ गया। तो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल क्या होता है? इलेक्ट्रोलाइटिक सेल एक ऐसा सेल होता है जिसमें आप बाहर से एक बैटरी लगाते हो, वो बैटरी से आप इनपुट दे रहे होते हो, तो इसका मतलब केमिकल रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है क्योंकि आप इनपुट दे रहे हो। समझ में आ गया? यहां पर डेल्टा जी का वैल्यू क्या होता है, पॉजिटिव होता है। समझ में आ गया? अब यहां पर होता कुछ यूं है, एनायन एनोड पे जाते हैं, कैटायन कैथोड पे जाते हैं, वहां जाकर डिफ्यूज हो जाते हैं और आपको एनोड और कैथोड पे प्रोडक्ट मिलते हैं। यहां पर क्या होता है, यहां पर अगर आप इलेक्ट्रोलाइटिक सेल की बात करो तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किसमें कन्वर्ट किया जाता है, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। Now this is really very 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 important. जिस जिस बच्चे को ये ट्रिक पसंद आई, मेरी बात ध्यान से सुनना, बहुत सिंपल है। एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल उसे बोलते हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं बोलता हूं अपनी कॉपी के अंदर लिख लेना। एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल उसे बोलते हैं जो बेसिकली इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में बदलता है, यानी कि आपको इलेक्ट्रिकल इनपुट देना पड़ता है। अगर आप इलेक्ट्रिकल इनपुट दे रहे हैं, इसका मतलब इनपुट आप दे रहे हैं, आप दे रहे हैं, इसका मतलब केमिकल रिएक्शन अपने आप तो नहीं हो रही, इसका मतलब वो नॉन स्पॉन्टेनियस है। अब अगर आपको याद करना है कि भैया एनोड कौन सा टर्मिनल होता है और कैथोड कौन सा टर्मिनल होता है, तो आप एक पैनिक वर्ड याद करोगे, पैनिक वर्ड वो याद कर लेना। पैनिक वर्ड, पैनिक का मतलब क्या है? पॉजिटिव होता है एनोड, नेगेटिव होता है कैथोड। सबको याद हो गया? Panic, P A N I C, P positive, A anode. Positive anode होता है, नेगेटिव कैथोड होता है। Positive is anode, negative is cathode. ये पैनिक शब्द से आप लोग याद कर सकते हो। Very interesting. अब ना, अब सवाल ये है, मेरी बात को ध्यान से सुनना, यहां पर केमिकल रिएक्शन कैसे होती है वो तो मैं पहले ही बता चुका हूं कि एनोड पे हमेशा ऑक्सीडेशन देखने को मिलेगा और कैथोड पे रिडक्शन। ऑक्सीडेशन के केस में एनायन जाएगा, इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, कैटायन जाएगा, इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, ये हम पहले ही बता चुके हैं। अगर आप लोग NaCl का इलेक्ट्रोलिसिस कराओगे तो आपको भी पता है कि Na positive कहां जाएगा, कैथोड की तरफ, क्योंकि कैटायन है। Cl negative कहां जाएगा, एनोड की तरफ, क्योंकि वो एनायन है। और ये इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, वो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, ये हम बात पहले से जानते हैं। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। अब क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट पढ़ेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के। Now this is really very interesting, जरा आप ध्यान से समझो हो क्या रहा है। आप एक कंटेनर ले रहे हो, उसके अंदर आप दो इलेक्ट्रोड डाल रहे हो, उनको आप लोग किससे जोड़ रहे हो, बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ रहे हो। ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल है, बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है। पॉजिटिव वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, एनोड बोलते हैं। नेगेटिव वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, कैथोड बोलते हैं। सबको पता है, ये तो मालूम है। लेकिन आप खुद से सोचो कि आप लोग यहां पर करंट फ्लो करवा रहे हो, और करंट फ्लो करवाने की वजह से किसी पर्टिकुलर टाइम पे जब आप करंट फ्लो करवाते हो तो यहां पर आप लोगों को एनोड की तरफ भी कोई चीज मिलती है और कैथोड की तरफ भी कोई चीज मिलती है। बेसिकली आप कर क्या रहे हो यहां पर, आप यहां पर किसी केमिकल को उसके कंपाउंड से अलग करके इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हो। अगर यहां पर मान लो आपने NaCl डाला होता, अगर आपने NaCl डाला होता तो आपको एनोड की तरफ पक्का क्लोरीन गैस मिलती और कैथोड की तरफ पक्का आपको सोडियम मिलता। पर मेरा सवाल यह है कि भैया क्या होगा इनका वेट, कितना मिलेगा? सवाल यह है कि ये कितना मिलेगा, वेट कितना होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या पढ़ेंगे, क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट पढ़ेंगे कि भैया जब तुम किसी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में I current flow करवाते हो टी टाइम के लिए तो कितना वेट मिलता है। मेरी बात को ध्यान से सुनना, अगर किसी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में तुम I current flow करवाते हो टी टाइम के लिए तो आप बताइए कि आपको वेट कितना मिलेगा, इसकी कैसे निकालेंगे? आया समझ में? Now that is the question जिसी को हम लोग बोलते हैं क्वांटिटेटिव एनालिसिस। और इसका आंसर दिया था सबसे पहले फेराडे ने। तब फेराडे ने अपना पहला लॉ दिया, फेराडे ने पहला नियम दिया, और यहीं से ही इलेक्ट्रोलाइटिक सेल का फर्स्ट लॉ हमको फेराडे का पढ़ना है। फेराडे ने क्या कहा उसको ध्यान से सुनिएगा, और यहां से सवाल बहुत आते हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करूंगा, घुमा फिरा के बात नहीं करूंगा। देखो भैया सिंपल सी बात थी, आप अगर मेरी बात को ध्यान से सुन रहे थे तो आपको भी पता है कि किसी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में आपको कैथोड और एनोड पे प्रोडक्ट तभी मिलते हैं जब आप वहां से बैटरी लगा के करंट फ्लो करवाते हो। मेरी बात को ध्यान से सुनना, जब आप बैटरी लगा के करंट फ्लो करवाते हो टी टाइम के लिए, समझ में आ गया? आपको प्रोडक्ट तभी मिलता है जब आप करंट फ्लो करवाते हो टी टाइम के लिए। तो फेराडे भाई साहब क्या कहते हैं? फेराडे भाई साहब ये कहते हैं कि किसी भी इलेक्ट्रोड पे, ध्यान से सुनना, किसी भी इलेक्ट्रोड पे कितना वेट कंपाउंड का मिलेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा चार्ज फ्लो के, कि कितना चार्ज आपने फ्लो करवाया है। इसको फर्स्ट लॉ ऑफ फेराडे कहते हैं। बहुत आसान है कि किसी इलेक्ट्रोड पे कितना वेट मिलेगा वो डिपेंड करेगा आपने कितना चार्ज फ्लो करवाया है। अब आप मेरी बात ध्यान से सुनना, ये Q यानी कि चार्ज किसके बराबर होता है? करंट इनटू टाइम के। और अगर मैंने प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटा दिया तो यहां पर मैं एक कांस्टेंट लगाता हूं। आपको भी पता है कि जब भी आप मैथमेटिक्स में प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाते हो तो एक कांस्टेंट लगाते हो। कांस्टेंट लगाया मैंने Z और Q की वैल्यू रख दी, Q की वैल्यू होती है I into T। ये आपको पता है कि Q यानी कि चार्ज क्या होता है, that is current into time, वो रख दी। तो हमारे पास फेराडे के लॉ के हिसाब से पहला फॉर्मूला आ गया। वो फॉर्मूला क्या है? That is the weight on electrode, the weight of any compound on electron is equals to Z into I into T, या फिर इसको बोलेंगे हम लोग W is equals to Z into Q, है ना। I into T क्या होता है? Q होता है। तो W is equals to मैं ये भी लिख सकता हूं Z into Q। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, what do you mean by Z? Z क्या है? इसको इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट बोलते हैं। अब छोड़ो वो, इतनी बड़ी लैंग्वेज हमें क्या टेंशन लेनी है, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बोलता हूं, अगर मैंने Q की वैल्यू इस सर्किट में कितनी रख दी? वन कूलम। मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर Q की वैल्यू वन कूलम रख दी तो Z की वैल्यू एग्जैक्टली किसके बराबर हो जाएगी? W के। मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर मैंने किसी सर्किट में एक कूलम चार्ज फ्लो करवाया, ध्यान से सुनो, अगर मैंने किसी सर्किट में एक कूलम चार्ज फ्लो करवाया तो Z की वैल्यू सीधे सीधे उस वेट के बराबर होगी जो वेट कंपाउंड का आपको इलेक्ट्रोड पे मिलेगा। मेरी बात को ध्यान से सुनना, अगर मैंने किसी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में एक कूलम चार्ज फ्लो करवाया तो Z की वैल्यू W के बराबर होगी, क्योंकि Q की वैल्यू तो वन है। दोबारा ध्यान से सुनो, अगर मैंने किसी सर्किट में एक कूलम चार्ज फ्लो करवाया तो Z की वैल्यू सीधे सीधे W के बराबर होगी। अब आप मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, अब यहां से आपकी ना वो शुरू होती है कहानी। अब ये सबको क्लियर है, हाँ या ना ये बोलो? सबको क्लियर हो गया कि यहां पर अगर Q की वैल्यू वन कूलम है तो Z की वैल्यू W के बराबर होगी। Is it clear to all of you? यहां पर सबको समझ में आ गया? तो यहां पर एक फॉर्मूला तो ये निकल के आया that W is equal to Z into I into T, यानी कि Z into Q। अगर मैं Q की वैल्यू वन रख देता हूं तो W की वैल्यू यानी कि Z की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी? W के। अब मैं आगे की तरफ प्रोसीड कर रहा हूं, अब Z का फॉर्मूला निकालेंगे, जिसको हम लोग Z को क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट बोलते हैं। अब Z का फॉर्मूला होता क्या है? What do you mean by Z? ये सवाल है हमारे सामने। उसको समझने के लिए मैं एक एग्जांपल लेता हूं, मेरी बात ध्यान से सुनना, मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनोगे आप लोग। मान लो मान लो कि मेरे पास है ना कोई Fe plus two ion है, अब अगर उसने दो मोल इलेक्ट्रॉन ले लिए तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? Fe में। मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर कोई आपके पास Fe plus two ion है, उसने दो इलेक्ट्रॉन ले लिए तो वो Fe में कन्वर्ट हो जाएगा। यस। अब आप मुझे बताओ कि यहां पर कितना चार्ज आप फ्लो करा रहे हो? दो मोल इलेक्ट्रॉन फ्लो करवा रहे हो। अगर आपने दो मोल इलेक्ट्रॉन फ्लो करवाए तो आपके पास एक मोल Fe plus two discharge होगा। भाई ये एक मोल है और चार्ज यहां पर कितना यूज कर रहे हो? दो मोल। तो अगर आपने दो मोल इलेक्ट्रॉन फ्लो करवाए तो आपके पास एक मोल Fe plus two discharge होगा। पर अगर मैं कह दूं कि आपने एक मोल इलेक्ट्रॉन फ्लो करवाए तो कितना होगा? तो हाफ मोल डिस्चार्ज होगा। अब आपको भी पता है कि एक मोल को क्या बोलते हैं? वन फेरेड। और जो यहां पर हाफ मोल लिखा है, आप खुद सोचो, मैं कहूं आपसे कि Fe plus two का आप इक्विवेलेंट मास बताओ कितना होता है? Molar mass divided by N factor. N factor कितना होगा? दो। मतलब यहां पर जो लिखा हुआ ना half mole, half mole of Fe plus, वो क्या है? उसका इक्विवेलेंट निकाले आपने, समझ में आ रहा है? उसके इक्विवेलेंट निकाले हैं तो मतलब ये निकलता है, मेरी बात ध्यान से सुनना, जब भी आप एक फेरेड या फिर कहूं कि एक मोल इलेक्ट्रॉन फ्लो करवाते हो तो आपको सर्किट में किसी भी कंपाउंड के एक इक्विवेलेंट मिलता है। अच्छा, अब इक्विवेलेंट क्या होता है? इक्विवेलेंट का मतलब होता है given mass by equivalent mass. अगर आपको नहीं पता तो ये आपने मोल कॉन्सेप्ट में पढ़ा। इक्विवेलेंट मास क्या होता है? That is molar mass divided by N factor. ये सब पढ़ के आ चुके हो आप लोग, पढ़ के आ चुके हो आप लोग। मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैं एक और एग्जांपल देता हूं, मेरी बात को ध्यान से सुनना। चलो, जिसको समझ में नहीं आई तो मेरी एक और बात को ध्यान से सुनना, मैं लास्ट बार बोल रहा हूं, मेरी बात को ध्यान से सुनना, ठीक है। अगर मैं कहूं आपसे, सबसे पहले आप लोग सब बताओ कि एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम का आप लोगों को बताना है कि इक्विवेलेंट मास कितना होता है। इक्विवेलेंट मास बताइए, इसका मोलर मास एल्यूमिनियम का, उसको एन फैक्टर से डिवाइड कर दोगे। अब एल्यूमिनियम का एन फैक्टर कितना होता है? तीन। सबको पता है कि एल्यूमिनियम का एन फैक्टर तीन होता है। क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम क्या करता है, अपने ऊपर प्लस थ्री चार्ज कैरी करता है जब भी वो कोई कंपाउंड में जाता है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं मान लेता हूं कि एल्यूमिनियम जब प्लस थ्री पर, एल्यूमिनियम का प्लस थ्री वाला आयन अवेलेबल था तो उसने तीन इलेक्ट्रॉन गेन किए, वो किसमें कन्वर्ट हो गया? एल में। अब आप मेरी बात ध्यान से सुनना, आपने जब तीन मोल इलेक्ट्रॉन यूज किए तो आपने कहीं जाके एक मोल Al plus three को, वन मोल Al plus three को डिस्चार्ज करवाया। ध्यान से देखो ना, आपने जब तीन मोल यूज किए तो एक मोल इसका डिस्चार्ज हुआ। पर अगर मैं कहूं कि एक मोल इलेक्ट्रॉन यूज किया तो कितना होगा? One by three moles of aluminium discharge होगा। यस और नो?
यस और नो? अब आप मुझे बताइए कि आप लोगों को यह तो पता होगा ना कि इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है, moles divided by N factor, है ना। अब एल्यूमिनियम का एन फैक्टर कितना होता है मेरे प्यारे बच्चों? तीन, मैं पहले ही बता चुका हूं। That is equivalent का मतलब हो गया एल्यूमिनियम के केस में मोल डिवाइडेड बाय थ्री। तो मोल डिवाइड बाय थ्री, ये one by three mole of aluminium का मतलब क्या हो गया? आप जब एक मोल इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करवाते हो, इसका मतलब आपने एक फैरेड फ्लो करवाया और वो आपको एक इक्विवेलेंट किसके देगा? एल्यूमिनियम के, या फिर एक इक्विवेलेंट एल्यूमिनियम प्लस ही डिस्चार्ज होगा। तो यहां पर कहने की क्या मतलब है, मैं आपके सिर्फ इतना कह रहा हूं, मेरी बात ध्यान से सुनना कि जब भी आप किसी सर्किट के अंदर एक फैरेड, एक फैरेड चार्ज फ्लो करवाते हो तो आपको सर्किट में उस कंपाउंड का एक इक्विवेलेंट मिलता है। प्लीज आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। जब भी आप किसी सर्किट में एक फैरेड चार्ज एक, एक फैरेड चार्ज फ्लो करवाते हो तो आपको उस सर्किट में कंपाउंड का एक इक्विवेलेंट मिलता है। इतनी सी बात याद करने में मुझे नहीं लगता आपको चड्डी पहनने की जरूरत है। सबको पता लग गया? जो छोड़ के भाग गया बेटा उसको जिंदगी में कभी समझ में नहीं आएगा, जो छोड़ के भाग गया उसको जिंदगी में कभी समझ नहीं आएगा। मेरी बात ध्यान से सुनना। अब मैं आपको सिर्फ याद करने की सिर्फ एक ही चीज है, वो क्या है ये मैं आपको पहले ही करा चुका हूं, ये मैं बात बता चुका हूं। मेरी तरफ से याद करने की चीज है कि अगर किसी सर्किट में अगर आप एक फैरेड चार्ज फ्लो करवाते हो, यानी कि एक मोल इलेक्ट्रॉन फ्लो करवाते हो, तो आपको सर्किट में उस कंपाउंड का एक इक्विवेलेंट मिलेगा। इक्विवेलेंट का मतलब होता है गिवन मास, देखो moles divide by N factor, या फिर इक्विवेलेंट का मतलब होता है given mass by equivalent mass. आप किसी भी तरह से उसको लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप मेरी बात को ध्यान से सुनना, अब जो मैं बोलने जा रहा हूं, अब आप कहोगे कि सर जेड का फॉर्मूला बताओ। अब आप मेरी बात ध्यान से सुनना, थोड़ी देर पहले क्या पढ़ के आए थे आप? थोड़ी देर पहले आप ये पढ़ के आए थे कि जब आप किसी सर्किट के अंदर एक कूलम चार्ज फ्लो करवाते हो तो जो भी वेट मिलता है वो जेड के बराबर होता है। ये पढ़ के आए थे कि नहीं पढ़ के आए थे? जब भी आप किसी सर्किट में एक कूलम चार्ज फ्लो कराते हो तो जो भी मिलता है वो जेड के बराबर होता है। ये पढ़ के आए थे तुम लोग, एक स्टेटमेंट ये पढ़ के आए थे। अब मैं आपको एक और स्टेटमेंट बताता हूं। आप अभी एक और चीज पढ़ के आए हो, क्या पढ़ के आए हो मुझे बताओ कि एक फैरेड में टोटल चार्ज कितना होता है? एक फैरेड में nine six five double zero coulomb charge होता है। ध्यान से समझना, अब आप मेरी बात ध्यान से सुनना। जब आप nine six double five double zero coulomb की बात करते हो तो आप एक फैरेड की बात कर रहे होते हो। यस, जब nine six five double zero coulomb charge flow कराओगे तो आप एक फैरेड फ्लो करवा रहे हो और आप लोगों को एक इक्विवेलेंट मिलेगा। मैं अगर कहूं आपके कि आप सिर्फ एक ही कूलम फ्लो कराओ तो अगर आप nine six five double zero coulomb flow करवा रहे हो तो इसका मतलब आप एक फैरेड फ्लो करवा रहे हो और उससे आपको एक इक्विवेलेंट मिलेगा। थोड़ी देर में पढ़ के आए थे। अगर मैं एक ही कूलम फ्लो करवाऊं तो, अगर मैं एक ही कूलम फ्लो करवाऊं तो one divide by nine six five double zero farad flow करवा रहा हूं और उससे मुझे one divide by nine six five double zero equivalent मिलेंगे।
समझ में आ गया? इतने इक्विवेलेंट मिलेंगे। अब मुझे मालूम पड़ गया कि एक कूलम फ्लो करवाने पर, एक कूलम चार्ज फ्लो करवाने पर मुझे one divide by nine six five double zero equivalent मिलते हैं। अब जब आपको इक्विवेलेंट पता लग गए, इक्विवेलेंट से वेट निकाल सकते हो। मेरी बात को ध्यान से सुनना। अच्छा, इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना। इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं? That is given mass by equivalent mass. और अगर मैं यहां से मास निकालना चाहूं तो क्या करना पड़ेगा मुझे? इक्विवेलेंट इनटू इक्विवेलेंट मास करना पड़ेगा। अगर मुझे ये तो पता है ना, आप लोगों को फॉर्मूले पता है, आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो। जैसे कि बताओ मोल का फॉर्मूला क्या होता है? मोल होता है given mass by molar mass, सही है। तो इक्विवेलेंट क्या होता है? इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट का मतलब होता है given mass by equivalent mass. अब इक्विवेलेंट मास समझ में आ गया। अगर मुझे यहां से वेट निकालना है किसी भी चीज का तो क्या करना पड़ेगा? इक्विवेलेंट इनटू इक्विवेलेंट मास। ये वेट निकल के आ गया, सबको समझ में आ गया। अब मुझे ये पता है, मेरी बात ध्यान से सुनना भाई, एक कूलम में टोटल इक्विवेलेंट कितने होते हैं? Nine six five double zero equivalent होते हैं, ठीक है। अब मुझे बताओ कि इस इतने इक्विवेलेंट में वेट कितना होगा, तो ये इसको वेट में कन्वर्ट कर दो। अगर मैं इक्विवेलेंट को इक्विवेलेंट मास से मल्टीप्लाई कर दूं तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? वेट में। समझ में आता है कि नहीं आता? यहां पर देखो एक कूलम में इतने इक्विवेलेंट होते हैं। आप प्लीज इक्विवेलेंट में जितने इक्विवेलेंट है उसको मास में कन्वर्ट कर दो। मास में कन्वर्ट करने का तरीका क्या है? Whatever be the equivalent उसको उसके इक्विवेलेंट मास से मल्टीप्लाई कर दो। यही करोगे ना, इक्विवेलेंट मास से मल्टीप्लाई कर दो। यस, तो इसका मतलब क्या हो गया कि एक कूलम में टोटल मास कितना होता है? That is equivalent mass divided by nine six five double zero. इतना ही होता है ना इक्विवेलेंट मास। और ये किसके बराबर हो गया? आप थोड़ी देर पहले पढ़ के आए थे कि आप जब चार्ज, जब आप चार्ज एक कूलम फ्लो करवाओ तब जितना मास मिलेगा वो किसके बराबर होगा? Z के। तो इसका मतलब आपको Z की वैल्यू मिल गई। Z की वैल्यू क्या होती है? Z की वैल्यू निकल के आ गई, that is equivalent mass divided by nine six five double zero, that is the value of Z। अब अगर Z का वैल्यू मिल गया तो उस इक्वेशन में रख दो। इक्वेशन क्या थी? W is equals to, मेरी बात ध्यान से सुनना, Z into I into T। Z की वैल्यू रख दो। Z की वैल्यू क्या है? Equivalent mass divided by nine six five double zero into current into time. यही हुआ। अब इक्विवेलेंट मास क्या होता है? आपको सबको पता है कि इक्विवेलेंट मास होता है molar mass divided by N factor. ये वैल्यू अगर मैं उठा के रख दूं, मैं थोड़ा इधर हो जाता हूं, तो W is equals to क्या हो गया? इक्विवेलेंट मास की वैल्यू रख दो, molar mass divided by N factor into nine six five double zero into current into time. यही हुआ। अगर मैं मोलर मास को नीचे ले जाऊं तो W divided by molar mass ऐसे नीचे लेकर चला गया, किसके बराबर आया? That is current into time divided by divided by N factor into nine six five double zero.
अब आप लोग मेरी बात ध्यान से सुनना, बताओ given mass by molar mass क्या होता है? Given mass by molar mass क्या होता है? वो होता है नंबर ऑफ मोल्स। तो यहां पर एक फॉर्मूला निकल के आ गया और ये फॉर्मूला आपको बहुत काम आएगा। In electrolytic cell number of moles is equals to current into time divide by 96500 into N factor. खत्म कहानी। ये फॉर्मूला है जो आप लोगों को याद करना है, बाकी सब भूल जाओ, आपको कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। देखो दो चीज याद करोगे, एक तो ये कि भैया एक फैरेड से आप लोगों को एक इक्विवेलेंट मिलता है, समझ में आ गया? अगर इक्विवेलेंट की वैल्यू वन है, ठीक है, तो वेट कितना होगा, उसके इक्विवेलेंट मास के बराबर मिलेगा। एक फैरेड फ्लो करवाने से इक्विवेलेंट, एक इक्विवेलेंट मिलता है, मतलब उसके इक्विवेलेंट मास के बराबर मास मिलेगा। ये इसका मतलब होता है। क्यों? क्योंकि आप इक्विवेलेंट का फॉर्मूला जानते हो। इक्विवेलेंट का फॉर्मूला होता है given mass by equivalent mass. अब यहां पर जब इक्विवेलेंट की वैल्यू वन है तो W की वैल्यू किसके बराबर आ गई? सीधे उसके इक्विवेलेंट मास के बराबर आ गई ना। समझ में आ गया? यही सीन है बस। एक फैरेड से जो भी मास मिलेगा वो इक्विवेलेंट मास के बराबर है। तो बताइए आप यहां से भी आप इसको निकाल सकते थे, कोई बड़ी बात नहीं। एक फैरेड में इक्विवेलेंट मास के बराबर मास मिलता है, यानी कि एक फैरेड में कूलम कितने होते हैं? 96500, वो इक्विवेलेंट मास के बराबर होगा। तो एक कूलम में कितना मिलेगा? Equivalent mass divide by 96500। समझ में आया कि नहीं आया? आप उसको यूं भी निकाल सकते थे, कान चाहे ऐसे पकड़ो चाहे घुमा के पकड़ो, बात एक ही है, आप कैसे भी पकड़ो आंसर सेम ही आएगा। फाइनली आप लोगों को जो याद करने की चीज है ना वो ये है, मेरी बात ध्यान से सुनना। एक तो आपको ये फॉर्मूला आप चाहो तो याद करो, W is equal to Z into I into T, आप ये याद कर लो। Z का फॉर्मूला आप याद कर सकते हो, that is equivalent mass divide by 96500। या मैं आपको कहूं कि सारे झंझट छोड़ दो, सिर्फ एक ही फॉर्मूला याद रखो मोल्स निकालने का, current into time divide by 96500 into N factor. This is the best formula जहां पर आपको कुछ पंगा लेने की जरूरत नहीं है। जब आपके मोल्स निकल जाएंगे तो आप वेट भी निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे? मोल्स इंटू मोलर मास, ठीक है। आप यहां से वॉल्यूम भी निकाल सकते हो, मोल्स इंटू 22400, ये तो जानते हो ना ये फॉर्मूले, बस आपका काम हो गया और कुछ नहीं करना आपको। Is it clear to all of you? सबको समझ में आया? तो मेरी तरफ से जो कहानी है ना, अब मान लो कि किसी को अभी भी समझ में नहीं आया तो फैराडे के फर्स्ट लॉ को मैं एक बार लास्ट बार थोड़ा सा और समझा देता हूं ताकि आपको सबको समझ में आए। मेरी बात को ध्यान से सुनना। अभी अपन सिर्फ इतना पढ़ के आए थे कि अगर आप किसी सर्किट में एक फैरेड फ्लो करवाओ, एक फैरेड, तो आपको एक इक्विवेलेंट मिलता है। अब एक इक्विवेलेंट मास कितना होता है, उसके इक्विवेलेंट मास के बराबर होता है। इतना वेट मिलेगा आपको, एक फैरेड में इक्विवेलेंट मास के बराबर मास मिलेगा। सबको समझ में आ गया? ठीक है, is it clear to all of you? पर आपको यह भी पता है कि जब आप सर्किट में एक कूलम फ्लो करवाओगे तो जो भी वेट मिलेगा वो जेड के बराबर होगा।
अब आप देखो एक फैरेड में कितना होता है, एक फैरेड में 96500 कूलम होता है मेरे प्यारे बच्चों, और वो किसके बराबर, किस, इतना कूलम फ्लो करवाने पर आपको मास कितना मिलेगा, इक्विवेलेंट मास के बराबर। अगर मैं कहूं कि मैं सर्किट में एक ही कूलम फ्लो करवा रहा हूं तो मास कितना मिलेगा, equivalent mass divide by 96500। और ये मास किसके बराबर है, जब एक कूलम सर्किट में फ्लो कराते हो तो जो भी मास मिलता है वो किसके बराबर होता है, जेड के। तो देखो जेड की वैल्यू आ गई, खत्म कहानी। जब Z की वैल्यू आ गई तो आपके पास सिर्फ बचता ही क्या है, जब Z की वैल्यू आ गई तो W is equal to Z, Z की वैल्यू क्या होती है, equivalent mass divide by 96500। आप ऐसे भी कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, इनटू करंट इनटू टाइम। आ गया सबको समझ में, this is the best way. और अगर आप इक्विवेलेंट मास की वैल्यू रख दो, इक्विवेलेंट मास की वैल्यू कितनी होती है, इक्विवेलेंट मास होता है molar mass divided by N factor. जब आप ये वैल्यू रख दो और मोलर मास को उधर लेके चले जाओ तो आपको फाइनल फॉर्मूला जो याद करना है वो ये है कि the number of moles in the case of electrolytic cell is equals to current into time. ये बेस्ट फॉर्मूला है, मैं तो इसी को यूज करता हूं, मैं और इसके अलावा कोई फॉर्मूला यूज नहीं करता। Current into time divide by N factor into 96500, ये बेस्ट फॉर्मूला है, इसके अलावा आपको कुछ यूज करने की जरूरत नहीं है। आपको मैं यहां पर आई मने करंट होता है, टी मने टाइम होता है, एन फैक्टर बेसिकली देखो अगर कोई पूछे एन फैक्टर बताओ तो देखो सोडियम का एन फैक्टर कितना होता है, अगर आप सोडियम, क्योंकि इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में सोडियम मिल सकता है, एन फैक्टर इसका 1 होता है। मैग्नीशियम का एन फैक्टर कितना होता है, 2 होता है। आयरन का एन फैक्टर कितना होता है, 2 होता है। कॉपर का एन फैक्टर कितना होता है, 2 होता है, क्योंकि जनरली ये प्लस वन चार्ज होता है, इस पे प्लस का 2 चार्ज होता है। जनरली फेरस की फॉर्म में मिलता है, ये क्यूप्रिक की फॉर्म में मिलता है। अगर पूछूं क्लोरीन का एन फैक्टर बताओ तो इसका 2 होता है। अगर पूछे ऑक्सीजन का एन फैक्टर बताओ तो इसका 4 होता है। क्यों? क्योंकि क्लोराइड आयन पे माइनस वन चार्ज होता है और ऑक्साइड आयन पे माइनस का 2 चार्ज होता है। क्योंकि 2 क्लोरीन है तो डबल हो गया और 2 ऑक्सीजन है तो फिर डबल हो गया, एक का 2 हो गया, 2 का 4 हो गया। अब एन फैक्टर निकालने तो बेहद आसान है, मतलब ये बच्चों के जैसा खेल है। और जब आपको एन फैक्टर पता लग गई तो ये बेस्ट फॉर्मूला है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, फैराडे लॉ लगा के आप मोल्स निकाल सकते हो। जब आपने मोल निकाल लिए तो आपका काम खत्म हो गया। जैसे कि अपन एक सवाल करते हैं, जैसे अजीब सा ये सवाल दे रखा है, कहता है what mass of copper is deposited when pass 2 ampere current for इतना second through an aqueous solution of CuSO4। तो मैं कुछ नहीं करूंगा इसमें भैया, मास पूछा मैं पहले मोल्स निकालूंगा। मोल्स क्या होता है, current into time divided by N factor into nine C. मैं तो ये बेस्ट फॉर्मूला है यही यूज करता हूं, इसके अलावा कुछ यूज नहीं करता। मैं बाकी को बोलता हूं भाड़ में जाओ, मेरे को तो यही यूज करना है। तो मोल निकालो, करंट कितनी फ्लो करवाई, 2। आप बताइए आपके पास आपने टाइम कितना लिया, 482.5, यही लिया ना, 482.5 डिवाइड बाई कॉपर का एन फैक्टर कितना होता अभी बताया हो, देखो प्लस के 2 ऑक्सीडेशन स्टेट पर है तो एन फैक्टर इसका 2, इंटू क्या करोगे 96500, ठीक है, 2 से 2 कैंसिल हो गया, ये ये ना ये जस्ट डबल है, 4 दूनी, तो ये आ गया 1/200। ये मोल्स निकल के आ गए।
आया मोल्स निकल के, मोल्स निकल के आ गया, मुझे मास निकालना था। मास कैसे निकालोगे? मोल्स इंटू मोलर मास। अब बताओ मोल्स कितने हैं? One by two hundred. Molar mass कितना है? 63.5। बताओ इज इट, इज इट हार्ड? बस इसको मल्टीप्लाई करना है। क्या ये हार्ड है? क्या इसके लिए आपको लाल चड्डी पहननी पड़ेगी? एक बार मुझे चैट सेक्शन में लिख के बता दो कि सर ये तो बहुत ही आसान है। जल्दी से लिखो चैट सेक्शन में, जिसको पसंद आया हो लाइक करना मत भूलेगा सेशन को, जल्दी से लाइक करो, do like the session right now मेरे प्यारे बच्चों, खींच के लाइक करो। और ये, ये इतने आसान तरीके से सोल्व होता है, सिर्फ एक फॉर्मूला याद करना है आपको, current into time divide by N factor into nine six five double zero. इसके अलावा कुछ याद नहीं करना आपको। जिस जिसको समझ में आ गया दिल बड़ा रखो और लाइक कर दो सेशन को। जिस जिसको समझ में आ गया, जिसको लगता है कि हाँ सर मुझे तो समझ में आ गया, दैट्स वेरी इजी। और मैं आपको कह रहा हूं सिर्फ एक फॉर्मूला याद करो, बाकी सब भूल जाओ। कौन सा वाला? Current into time divide by nine, nine six five double zero into N factor, that's it, और कुछ याद नहीं करना। सबको समझ में आ गया? सो बहुत बहुत बधाई हो, आपने फैराडे का पहला लो कर लिया। अगली बार हम लोग दूसरा लो और उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे। टिल देन आप लोग आराम से खाना वाना खाओ, सो जाओ। तो फाइनली गाइज आप लोग के लिए जो खुशखबरी थी मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। खुशखबरी आप लोग के लिए ये है कि बच्चों आप लोग के लिए एक मैसिव डिस्काउंट यहाँ पर है, मतलब 50% ऑलमोस्ट आधा कर दिया गया है। पहली फीस आपकी ऑलमोस्ट तीस इकतीस हजार रुपए थी, उसकी आधी ऑलमोस्ट आधी से भी कम कर दी गई है। अभी आपको पूरे साल भर का फीस 14,999 रुपए है। पूरे साल भर का फीस है 14,999 रुपए गाइस। और इससे अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपको कभी नहीं मिलेगी। ये 1 ईयर कोर्स का आई थिंक पूरे इंडिया में सबसे लोएस्ट फीस है। इतनी अच्छी फैसिलिटी, इतनी अच्छी फैकल्टी, इससे अच्छा कुछ नहीं मिल सकता। लोएस्ट फीस है और आप लोगों को लेना चाहिए। फटाफट से आप लोग इस सब्सक्रिप्शन को ले लो और बेटा सब्सक्राइब करो, that is the most important thing. और लाइक जरूर करके जाना अगर आप लोगों को वाकई में फैराडे का पहला लो समझ में आ गया हो। Do like the session. चलिए गाइस गुड नाइट, आराम से सो जाओ, मिलते हैं अगले सेशन में। Till then thank you so much, love you all. This is Arvind Arora signing off. Bye guys, thank you, good night.